How to increase your value ten times. आज अपनी वैल्यू जो हमारी छवि होती है उसको कौन नहीं बढ़ाना चाहता, हर कोई बढ़ाना चाहता है, लेकिन कहीं ना कहीं जानकारी न होने के कारण हम अपनी वैल्यू को यानी हम अपनी जो कीमत है उसको नहीं लगा पाते और कुछ ऐसी गलती कर बैठते हैं जिससे हमारी जो वैल्यू यानी कि जो हमारी छवि होती है वो लोगों की नज़रों में काफ़ी हद तक गिर जाती है। मैंने जो नौ पॉइंट सीखे अपनी ज़िंदगी से कि ये ये गलतियां नहीं करनी चाहिए और इन इन जगहों पर ध्यान देना चाहिए, वही आज नौ पॉइंट्स मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा। पूरी की पूरी वीडियो देखना क्योंकि वीडियो आपकी बहुत काम की है। अगर आप प्रोफेशनल हैं, आप स्टूडेंट हैं, आप जॉब करते हैं, आप बिजनेस करते हैं, आप हाउसवाइफ हैं, तब भी ये आपकी बहुत काम की वीडियो है क्योंकि इस टाइप की वीडियोस आपको बहुत कम मिलेंगी क्योंकि ये रियलिस्टिक है। जो मैंने प्रैक्टिकली अपनी ज़िंदगी में सीखा है और प्रैक्टिकली अपनी ज़िंदगी में लर्न किया है वो सब का सब सिखाने का आज मैं आपको प्रयास करूंगा कि हम अपनी ज़िंदगी में वैल्यू को किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं और कहाँ पर हमारी वैल्यू डाउन होती है, किन चीज़ों को हमें करना है, किन चीज़ों को नहीं करना है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Rajendra Singh Rawat, business consultant, Navratna IBC, Bada business dot com. अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। अब हम बढ़ते हैं अपने नौ पॉइंट्स की तरफ कि किन किन पॉइंट्स में हमें आगे काम करना है। पहला पॉइंट है वो है बी इंडिपेंडेंट, मतलब हमेशा आत्मनिर्भर रहें, ना तो किसी के ऊपर पैसे के लिए डिपेंडेंट रहें, ना किसी के लिए ऊपर काम के ऊपर डिपेंडेंट रहें और ना ही अपनी जिम्मेदारियों से बचें और किसी और के उसमें थोपें या फिर अपने फैमिली को किसी और के ऊपर हैंडओवर करें कि आपकी जो फैमिली है, आपका जो परिवार है किसी और के बलबूते में चल रहा है। आपने हमेशा एक चीज़ देखी होगी, जब भी हम किसी के ऊपर डिपेंडेंट हो जाते हैं, हम उसके ऊपर हावी हो जाते हैं कि ये हमारे मदद करेगा, अब तो माई बाप आप ही हो जो हो, तो वो हमारी इज्जत नहीं करता, वो हमारी Respect नहीं करता। वो दस लोगों के बीच में बोलता है अरे मैंने उसके लिए किया, मेरी वजह से है आज वो, मैं नहीं होता तो वो होता क्या, मैंने उसको पैसे दिए थे, मैंने उसको ये किया था, मैंने उसको किया था। एक बात का हमेशा ध्यान रखना, जब भी आप किसी से मदद ले रहे हो इसका मतलब आप उससे एहसान ले रहे हो। आज नहीं तो कल जब आपके और उसके संबंध में कहीं ना कहीं खटास आएगी तो दस लोगों के बीच में बोलेगा कि मैंने इसकी मदद की थी, ये तो ऐसा है, ये तो वैसा है, ये तो ये था, ये तो वो था। हमेशा इंडिपेंडेंट रहो, पैसे के लिए ना किसी के ऊपर डिपेंडेंट रहो, खूब मेहनत करो, पैसे कमाओ, अपने आप को डिपेंडेंट बनाओ, हमेशा अपने ऊपर डिपेंडेंट बनाओ, किसी और के ऊपर डिपेंडेंट मत बनाओ। हमेशा अपने ऊपर इंडिपेंडेंट रहो, आत्मनिर्भर, ना किसी से पैसा मांगो और ना ही किसी को पैसा मांगने के लिए जब आप किसी को अप्रोच करते हो तो कहीं ना कहीं वो आपके मन में या फिर आपकी जो छवि है अपने मन में वो बहुत गंदे तरीके से लेता है और आपको भी लज्जा महसूस होती है, शर्म महसूस होती है पैसे मांग रहा हूँ उस समय। लेकिन जब हम काम की बात करते हैं, पैसे की बात होगी, अब काम की बात होती है, किसी से आप काम मांगने जा रहे हो, आप अपने बॉस के ऊपर डिपेंडेंट हो, ठीक है, बॉस के ऊपर डिपेंडेंट रहो, लेकिन अपने आप को उस कंपनी के अंदर, अपने आप को उस काम के अंदर ऐसा बनाओ कि वो आपके ऊपर डिपेंडेंट हो, उसको लगे कि यार अगर ये छोड़ के चला गया तो मेरा तो पूरा काम बंद हो जाएगा यार। मतलब अपने आप को इतना स्ट्रॉन्ग पिलर बनाओ उस कंपनी का, उस ऑर्गेनाइजेशन का, किसी भी जगह पे आप काम कर रहे हो, छोटा मोटा काम कर रहे हो, बड़ा काम कर रहे हो, तो ऐसा बनाओ खुद को कि वो बोले भाई अगर तू चला गया तो मेरा तो पूरा काम ही खत्म हो जाएगा। तो हमेशा उसको अपने ऊपर डिपेंडेंट रहने दो, ना कि अपने आप को उसके ऊपर डिपेंडेंट रहने दो। अगर आप वहां काम छोड़ भी दोगे तो कहीं और काम मिल जाएगा आपको, लेकिन अगर आप उसके ऊपर डिपेंडेंट रहे कि मालिक मेरे को निकालना मत, सर मेरे को निकालना मत, वो हमेशा आपके ऊपर दबाव क्रिएट करेगा, एक्स्ट्रा काम कर, ये भी कर, ये भी कर, ये भी कर, सारे काम करवा लेगा आपसे। तो डिपेंडेंसी ये होती है। उसके बाद आते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटी।
मतलब आपकी जो जिम्मेदारी है उसको आप निभाओ, किसी और को क्यों दे रहे हो आप? यार ये मतलब काम तो मुझे करना है लेकिन तू कर दिया इस काम को ना, मतलब ये अरे क्यों दे रहा भाई उसको, तू खुद खुद करना उस काम को। अगर मैं अपनी बात करूं आज, मैं किसी और का एग्जांपल क्या दूं आपको, अगर मैं खुद की बात करूं तो मैं आज किसी भी तरह से किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं हूं। आज मैं खुद सेल्फ इंडिपेंडेंट हूं। आज ना पैसे को, ना वर्क को, ना रिस्पॉन्सिबिलिटी को, ना ही फैमिली को मैं किसी और के ऊपर डिपेंडेंट रखता हूं। मैं अपने ऊपर डिपेंडेंट रखता हूं। मैं खुद इंडिपेंडेंट हूं। मैं किसी और के ऊपर अपने आप को डिपेंडेंट क्यों रखूं? अगर मैं किसी और के ऊपर डिपेंडेंट रहूंगा तो मेरे पर हर वक्त डंडा रखेगा, हर वक्त मुझे सताएगा, परेशान करेगा, मेरी वैल्यू डाउन होगी। तो सबसे पहला पॉइंट है अपनी वैल्यू को बढ़ाने का, अपने ऊपर आत्मनिर्भरता का ठप्पा लगाओ और खुद इंडिपेंडेंट बनो ताकि आप किसी के ऊपर डिपेंडेंट ना रहो इन चारों पॉइंट्स के ऊपर। उसके बाद दूसरा पॉइंट आता है जहां पर आपकी वैल्यू बढ़नी चाहिए और आपको बढ़ानी है, वह है टॉक लेस अचीव मोर। बोलो कम, अचीव ज्यादा करके दिखाओ। हम बोलते ना, अरे तेरा भाई ये कर देगा, तेरा भाई ये कर देगा, अरे मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा। पहले मैं गलती करता था, सब लोगों को बोलता था आसपास वालों को, मैं कार ले लूंगा, बाइक ले लूंगा, मैं इतने पैसे कमाऊंगा, उतने पैसे कमाऊंगा। लोग मेरे इतना मजाक बनाते थे, इतना मजाक बनाते थे, मेरे घर वालों को तंग करते थे, मम्मी को तंग करते थे, भाइयों को तंग करते थे, दस लोगों के बीच मेरी बेइज्जती करते थे, ये कमाएगा लाखों रुपए <laughs> ये कमाएगा, इतनी बेइज्जती करते थे, बड़े लज्जा महसूस होती थी, बड़ा मतलब अंदर से टूट जाता था मैं। क्यों? क्योंकि मैं बहुत बोलता था, अचीव नहीं कर पाता था, अचीव करने में मैं फेल हो रहा था। तो वहां पर क्या हुआ, मैं बहुत बोलता गया, बोलता गया, बोलता गया, लेकिन एक समय बाद जब मुझे पता चला कि मेरी वैल्यू लोगों के बीच में डाउन हो रही है, तो उस जगह पर मैंने अब बोलना बंद कर दिया, बोलना बंद कर दिया, अचीव करके दिखाना शुरू कर दिया। लोगों को खुद पता लगने लग गया कि राजेंद्र कर क्या रहा है, क्योंकि कहते हैं ना कि आप ये मत बताओ कि मैं क्या करने वाला हूं, ऐसा खुद करके दिखाओ कि लोगों को खुद पता चल जाए कि ये क्या कर रहा है। तो ये बहुत जरूरी पॉइंट है, आप कम से कम बोलो, ना तो अपनी फैमिली को ज्यादा बोलो, ना अपने फ्रेंड्स को बोलो, ना अपने रिश्तेदारों को। रिश्तेदारों को बोलोगे ये आपकी जान ले लेंगे, परेशान कर देंगे, दुखी कर देंगे। अपने पड़ोसियों को बोल दोगे, भैया पड़ोसी को बोल देंगे तो पड़ोसी आपकी जान ले लेंगे, तुल जाएंगे, फिर चौबीसों घंटे आपके और पिन जैसी मारते रहेंगे। आप जब कुछ काम करते हो, अगर वो काम नहीं हो रहा होता, अगर ये सब आपको परेशान कर रहे होते हैं, तो कस्टमर से भी, यहाँ पर एक बात बिजनेस की भी है, क्योंकि एज अ बिजनेस कंसल्टेंट मैं थोड़ा बिजनेस की बात भी करूंगा यहाँ पर। अगर आप कस्टमर से भी बोल रहे हो सर मैं आपको ये दे दूंगा, वो दे दूंगा, ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, बिल्कुल नहीं, उसको कम बोलो, लेकिन उसको जब आप ज्यादा वैल्यू देते हो ना, तो वो आपकी वैल्यू हमेशा उसके सामने बढ़ जाती है। तो ना तो अपने किसी भी गोल को आप अपने फैमिली को, फ्रेंड्स को, रिलेटिव्स यानी कि रिश्तेदारों को ज़्यादा बताओ, और अपने कस्टमर से जितना वादा कर रहे हो उससे हमेशा ज़्यादा देने की कोशिश करो। आज हम अपने कस्टमर को जितना हम बोलते हैं सपोर्ट के मामले में, सर्विस के मामले में, उससे हम ज़्यादा ही देते हैं हमेशा, हमने कभी कम नहीं दिया उन्हें। तो यहाँ पर हमारी वैल्यू हमेशा बढ़ती रहती है। लेकिन जब मैं अपने गोल्स के बारे में अपने फ्रेंड सर्कल के अंदर, अपने दोस्तों के अंदर, अपने पड़ोसियों को, अपने घर वालों को बोलता था तो मुझे पागल समझते थे, पागल हो गया। लेकिन जब मैंने अचीव करना शुरू किया, मैंने बोलना कम कर दिया, एक बार मेरी वैल्यू डाउन तो हो गई थी लोगों के बीच में कि कुछ कर नहीं सकता, फालतू बैठे रहता है, लेकिन जब मैंने अचीव करना स्टार्ट किया तो धीरे धीरे मेरी वैल्यू अपने आप बढ़ने लग गई।
आज कोई नहीं बोलता, क्योंकि मुझे पता है कि अब मुझे बोलना कम है, करके ज़्यादा दिखाना है, तो लोगों को अपना दिख जाता है, है ना। अब फॉर एग्जाम्पल अगर, अगर आप किसी से कहते हो कि भाई तेरा भाई आईफोन लेगा, ये लेगा, वो लेगा, ऐसा करेगा, वैसा करेगा, अब आपके हाथ में कौन सा फोन है अभी? सैमसंग का फोन है फॉर एग्जाम्पल, गलत फोन नहीं है। अब आप बोलते हो एप्पल में लूंगा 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 लूंगा, अब आप सब लोगों को बताते हो अपने आसपास, तो लोग आपके ताने मारेंगे हमेशा, ले लिया एप्पल का फोन, ले लिया, <laughs> सैमसंग चला रहा, बात कर रहा है एप्पल की। तो नहीं, लेकिन जिस दिन आप एप्पल लेके आ जाओगे लोगों को अपने आप दिखेगा एप्पल लेके आ गया यार, भाई भाई कहाँ से लाया, क्या भाई बता थोड़ा यार, कमाल है यार, मतलब ना, मतलब समझ रहे हो आप। तो वैल्यू बढ़ाने के लिए कम बोलो, ज़्यादा करके दिखाओ। यहाँ पर मैंने एप्पल का एग्जाम्पल आपको दिया, मोबाइल का एग्जाम्पल दिया, लेकिन इसको आप सक्सेस से भी देखो। ज़्यादा मत बोलो, ज़्यादा ओवर कमिटमेंट मत करो, हम हमेशा कम लिमिट में कम कमिटमेंट करो और ओवर डिलीवर करने की हमेशा कोशिश करो, ज़्यादा से ज़्यादा देने की। तो ये दोनों पॉइंट मैंने आपको बताया जिससे आपकी वैल्यू कम होती है, इन्हीं दोनों पॉइंट पर काम करके आपकी वैल्यू बढ़ जाती है। इसका मतलब ये नहीं कि आप किसी से बोलो मत, चुप रहो बिल्कुल ना, बोलना भी जरूरी है कई बार, लेकिन कम, लिमिटेड, कम से कम बोलो, ज्यादा से ज्यादा अचीव करके दिखाओ। तीसरा पॉइंट जिसके आपकी वैल्यू को बढ़ाने में बहुत मदद मिलेगी वह है don't be available all the time. ये मेरी सबसे बड़ी कमजोरी थी, सबसे बड़ी ये मेरी जो डाउनफॉल वाली चीज थी वो थी। मैं किसी को मना कर ही नहीं पा रहा था, किसी को मैं नो नहीं बोल पाता था। किसी ने मुझसे बोल दिया भाई यार वो थोड़ा काम करना है मेरे साथ चल दे, मतलब मैं सारा काम छोड़कर उसके वहाँ चले गया, है ना। इसको बोलते हैं नाइस पीपल, है ना, अच्छे लोग जो होते हैं, है ना। मतलब आप में से वैसे बहुत सारे लोग होंगे जो मतलब मना नहीं कर पाते, यार क्या मना करूँ यार, घर पे आया तो क्या मना करूँ यार, मतलब ना, मतलब नहीं। किसी ने आपसे कर्ज मांगा, आपके पास है ही नहीं, तो आप उसको मना नहीं कर पाते, आप यहाँ वहाँ से कर्ज लेके उसको दे देते हो। तो ये यहाँ पर बहुत बड़ा एक डाउनफॉल है। हमेशा हर किसी के लिए अवेलेबल मत रहो, ना तो अपने रिलेटिव्स के लिए, अपने जो आपके रिश्तेदार हैं उनके लिए हमेशा खाली रहो, ना अपने दोस्तों के लिए खाली रहो। भाई चल यार घूमने चलते हैं, पकौड़े खा के आते हैं। अबे तू काम कर रहा है, तू छोड़ के तू पकौड़े खाने जा रहा है उसके पास। ये मैं गलती करता था, मैं बता रहा हूँ आपको मैं इसलिए। उसके बाद आपकी फैमिली, आपकी फैमिली का यार बेटा ना ये जो आटे का कट्टा है ऐसा कर इसको वहाँ रख दे यार, ये सफाई कर दे, ये कर दे। आप पढ़ाई कर रहे हो, आप इंपॉर्टेंट काम कर रहे हो, आप भैया कुछ प्रिपरेशन कर रहे हो, आप सारा काम छोड़ के उस काम को करने में लग गए। तो यहाँ पर क्या है कि आप हर किसी के लिए अवेलेबल हो एक्सेट्रा, हर किसी के लिए। आपके गर्लफ्रेंड ने फोन कर दिया, आपके बॉयफ्रेंड ने फोन कर दिया, आप उसको भाई घंटों चिपक के बात कर रहे हो, सारे काम आपने छोड़ दिए, पढ़ाई लिखाई छोड़ दी। ये नहीं है, हमेशा हर किसी के लिए अवेलेबल मत रहो, ये आपकी वैल्यू को हमेशा घटाता है। अब मैं आपसे पूछता हूँ, अपने आसपास अपने मन में एक ऐसे इंसान का चित्र लेकर आओ जिसको आप जब बोलो, जहां बोलो, जिस वक्त बोलो, आप वो आपके लिए खड़ा रहता है हमेशा। आप बोलोगे सर बहुत सारे लोग हैं ऐसे तो आसपास। तो आप अपने मन में सोचना, भले ही आप उनको अच्छा मानते हो, पसंद करते होगे, लेकिन क्या आपकी नज़रों में उनकी उतनी वैल्यू है जितनी वैल्यू उसकी है जो आपके कहने पर भी आपके पास नहीं आता? यस या नो? भले ही वो अच्छा इंसान है, बहुत अच्छा इंसान है, लेकिन आप उसकी उतनी वैल्यू नहीं करते। जो चीज़ हमेशा अवेलेबल रहती है उसकी कीमत खत्म हो जाती है। एक बात का हमेशा ध्यान रखना आप, अगर आज आपके पास दस हज़ार रुपये हैं, तो आपके नज़र में वो दस हज़ार की उतनी वैल्यू नहीं है जितना एक लाख की वैल्यू है। जिस दिन आपके पास एक लाख रुपए हर महीने आने लग गई, आपकी नज़र में एक लाख की वैल्यू खत्म हो जाएगी। तो हमेशा ध्यान रखना आप, जिस चीज़ की जितनी ज़्यादा बढ़ोतरी हो जाती है उतनी ज़्यादा उसकी जो है, जो उसका प्राइस है वो खत्म हो जाता है। आपसे एक और सवाल पूछता हूँ मैं, हमारे जो किसान भाई हैं वो सब्जियाँ उगाते हैं, बेचते हैं, आपने देखा होगा जब ऑफ सीजन में सब्जियाँ मिलती है, जब कहीं नहीं मिल रही होती, उसके रेट हमेशा हाई रहते हैं। लेकिन जब वो सब्जी हर जगह मिल रही होती है उसके रेट कितने होते हैं, दस रुपये, पाँच रुपये, पंद्रह रुपये, बीस रुपये। इस चीज़ को आप हमेशा ध्यान में रखो, तो उतना ही हर किसी के लिए अवेलेबल रहो जितना आपकी वैल्यू कम ना हो। लोगों को मना करना भी सीखो। एक बार दोबारा मना करने में आपको झिझक होगी, लेकिन तीसरी बार से आप मना कर दोगे कि भाई मैं ये काम कर रहा हूँ, मैं तेरे हाथ नहीं आ सकता, बात खत्म हो गई। तो अपने आप को हर किसी के लिए हर समय अवेलेबल मत रखो। लेकिन हाँ, इसका मतलब ये नहीं कि घर में तुम्हारे कोई परिवार में कोई भैया कोई बीमार हो गया है, किसी को चोट वोट लग गई, आप बोल रहे हो हम हर किसी के लिए अवेलेबल नहीं रहते मेरी जान। अरे भाई तेरे घर में चोट लगी है तो ले जाना उसको उठा के। उस समय जब इंपॉर्टेंट हो, जब आपके बिना काम ही ना बने, उस वक्त आपका जाना जरूरी है। लेकिन जब फालतू घूमना हो, फालतू मस्ती मारनी हो, ये करना हो, वो करना हो, बोल दो भैया मैं नहीं कर सकता, I am so sorry, मेरे पास भी टाइम नहीं है, मैं अपनी पढ़ाई कर रहा हूँ, अपना काम कर रहा हूँ। ये मैं बोलता हूँ, इसलिए आपको बता रहा हूँ। दर्द होता है, लोगों की नज़रों में लगता है कि घमंडी है, कोई बात नहीं, घमंडी समझ दो। आप अपनी ज़िंदगी बनाओ, अपनी ज़िंदगी के ऊपर काम करो, जब जहाँ पर आपकी जरूरत हो वहाँ पर जाओ, लेकिन हर वक्त हर किसी के लिए अवेलेबल मत रहो। मेरा पॉइंट आपसे कहने का मतलब यह है, जब आपको तकलीफ आती है आप खुद उसको झेलते हो, दूसरे आपके लिए मदद करने नहीं आते। तो अपनी परेशानी को झेलने के लिए अपने आप को इतना मजबूत बनाओ कि आपके लिए परेशानी जीरो रहे। लेकिन उसके लिए आपको अपने ऊपर मेहनत करनी पड़ेगी, आपको नो कहना भी सीखना पड़ेगा। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है, चौथा पॉइंट वो है learn to be read facial expression. अब मैं जो आपको बताने वाला हूं ना, ये बहुत जबरदस्त पॉइंट है। वैल्यू पता है खत्म कब होती है? जब आप किसी के पास जाते हो वो और वो आपको इग्नोर कर रहा होता है, आपसे बात कर रहे हो, आप बोलो भाई यार मेरी ज़िंदगी में ऐसा हो रहा, बोला हम्म, हाँ सही करा है, अच्छा अच्छा, हम्म, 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 ना ना हाँ अच्छा ठीक है, हम्म, बोलते रहो बोलते रहो, सुन रहा हूँ। ये इग्नोरेंस है, मतलब वो आपकी बात में इंटरेस्टेड नहीं है। और जब आप किसी को कुछ बताते हो और वो ऐसा करता है तो कितना बुरा लगता है उस समय। इसका मतलब उसकी नज़र में कोई वैल्यू नहीं है। मैं आपसे एग्जांपल देता हूँ, मान लो आपका कोई पड़ोसी है, आपसे कुछ बोल रहा है, आप उसको सुन नहीं रहे हो, ऐसे देख रहे हो यहाँ वहाँ, लेकिन अगर पीएम मोदी आपके सामने आ गए तो आप तब भी ऐसे देखोगे, हाँ मोदी जी बोलो बोलो, अच्छा गाँव का विकास करोगे हमारे, अच्छा अच्छा हाँ ठीक है, हम्म, आप ऐसा करोगे नहीं, आप बोलोगे जी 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 बिल्कुल सर, बिल्कुल सर, ये ये करना सर, ये सर। जिस चीज़ की जितनी ज़्यादा अवेलेबिलिटी रहती है, मैं क्या कह रहा हूँ, उतनी ही उसकी वैल्यू खत्म हो जाती है। हमेशा अपने आप को इग्नोरेंस से बचाने के लिए तभी उससे बात करो जब वो तुम्हारी बात पर ध्यान दे रहा हो। अदरवाइज अगर वो इग्नोर कर रहा है तो तुरंत उसको बोलो भाई मैंने तेरे को नहीं बता रहा, जब तू ये काम खत्म करेगा तब मुझे बता देना, तब मैं तेरे को बता दूंगा। उसके बाद यूज द फोन, मतलब वो आपसे बात कर रहा है या फिर आप किसी से बात कर रहे हो, अपने फोन में लगा हुआ है, हाँ बोल बोल सुन रहा हूँ, हम्म, अरे फोटो खींच रहा है आराम से अपना, है ना, अपना सेल्फी ले रहा है, अपने स्टेटस देख रहा है, अपना इंस्टाग्राम चला रहा है, अपने व्हाट्सएप चला रहा है, वो बात करने बिजी है, आपसे आपके ऊपर ध्यान नहीं दे रहा। इसका मतलब उसकी नज़र में आपकी वैल्यू जीरो है। अगर अपनी वैल्यू पता करनी हो ना तो अपने फैमिली में, अपने आसपास वालों के बीच में, अपने दोस्तों के बीच में अपनी कोई इंपॉर्टेंट बात कहना, जब आपके ऊपर वो ध्यान नहीं देगा, इग्नोर करेगा, अपना फोन चलाएगा, उसी के साथ साथ आपकी बातों को कट करेगा, उसी के साथ साथ they act when you talk, जब आप जब आपसे बात करते तो जब वो कहेगा यार मुझे ना एक काम करना है, काम, वो अपने काम में लगे रहेगा, मतलब मैं कुछ कर रहा हूँ, हाँ हाँ बोल बोल सुन रहा हूँ सुन रहा हूँ, हाँ बोल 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 मैं सुन रहा हूँ, मतलब आप उससे बात करोगे वो आपकी बात को काट देगा और अपने काम में लग जाएगा वो, मतलब उसकी नजर में आपकी वैल्यू खत्म है, जीरो है बिल्कुल। आप करके देखना आज। जो लोग जब आप किसी से बात कर रहे हो, ये मेरा रूल है, अगर मैं किसी से बात कर रहा हूं, अगर वो चारों पॉइंट में से एक भी पॉइंट अगर सामने वाला यूज कर रहा है, मैं दोबारा उससे बात नहीं करता जब तक वो अपना सारा काम खत्म करके खुद नहीं बोलेगा भाई तू कुछ कर रहा था उस समय, जब तक वो मेरी बात को सुनेगा नहीं। मैं अपनी बातों को भाई, अपनी जो बातें हैं उसको मैं ऐसे क्यों बहाऊं किसी के ऊपर, इसलिए कह रहा हूं इंडिपेंडेंट रहो। आपको इन सारी चीजों में पढ़ना ही नहीं है पहली बात। अगर पढ़ रहे हो तो उसको बोलो भाई जब काम खत्म कर लेगा तब मैं तुझे बताऊंगा, तू अपना काम कर, अपना काम कर ले, जब फ्री हो जाइए तब मुझे कॉल कर लियो, अदरवाइज मुझे कॉल मत करना भाई। ये आपको मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ, मैं आपको थोड़ा सा लैंग्वेज में जो है देसी लैंग्वेज भी इसमें यूज़ कर रहा हूँ, प्रोफेशनल भी यूज़ कर रहा हूँ, और थोड़ा सा आपको मैं एक्ट करके दिखा रहा हूँ ताकि आपको समझ में आए कि अपनी वैल्यू को बढ़ाया कैसे जाता है। ये मैंने बहुत गलती की, जब मैं किसी से हेल्प मांगने जा रहा था तो बोलता हाँ हाँ सुन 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 रहा हूँ, बोल बोल, अरे यार नहीं है पैसे तो नहीं है भाई, नहीं यार नहीं है, नहीं है। अब सुन तो ले, तो मैं तुझसे कुछ कहने आया हूँ, समझ रहे हो आप? अगर आप भी ऐसा किसी के साथ करते हो तो मत किया करो, लोगों को बहुत बुरा लगता है, आपको भी बहुत बुरा लगेगा। कहते हैं वो काम कभी मत किया करो जिस काम को आप नहीं चाहोगे कि कोई मेरे साथ करे। तो हमेशा इस चीज़ को रखो, उन शब्दों का ध्यान रखो, उन बातों का ध्यान रखो, उन कार्य का ध्यान रखो जो आप अपने लिए नहीं चाहते वो दूसरों के लिए भी मत करो। तो लोगों के हाव भाव को पढ़ना सीखो। लोगों के अगर आप हाव भाव पढ़ते हो तो आपको समझ में आता है ये मेरी बातों को ध्यान दे रहा है नहीं दे रहा है। जैसे वो यहाँ वहाँ देख रहा है, अपने फोन पर लगा हुआ है, बात नहीं कर रहा है, यहाँ देख रहा है, ऐसे देख रहा है, हाथ उसे मुड़े हुए ऐसे, हम्म, हाँ सुन रहा हूँ सुन रहा हूँ, मतलब वो सोच रहा है कब जाएगा, ये क्यों आ गया यहाँ, समझ रहे हो आप? इसका मतलब ये होता है, अगर वो सारे ये पॉइंट यूज कर रहा है इसका मतलब वो ये सोच रहा है कि कब जाएगा यहाँ से, क्यों आ गया मेरे पास यहाँ पर। तो अपनी वैल्यू को बढ़ाने के लिए इन पॉइंट्स को फॉलो करो। लोगों को चेहरे को पढ़ना सीखो। लोग आजकल गिरगिट की तरह रंग बदलते हैं, उनको पढ़ना सीखो। पढ़ना सीख जाओगे तो बहुत आगे चले जाओगे। मैं जितना जानता हूँ आपको सिखा सकता हूँ। जब से मैंने पॉइंट फॉलो किए हैं मेरी लाइफ में एक ट्रांसफॉर्मेशन आया है, इसलिए आपसे कह रहा हूँ कि इन पॉइंट्स को आप फॉलो करो। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट जिससे आपकी वैल्यू बढ़ेगी, अगर आप इसे इंप्रूव नहीं करोगे तो आपकी वैल्यू घट जाएगी, वह है चेंज योर एनवायरनमेंट। मतलब आपका माहौल अपना बदल डालो, आप अपना माहौल जो है उसको बदल डालो। कहते हैं हम अपने एक माहौल का ही प्रोडक्ट होते हैं, जैसे हम माहौल के अंदर रहते हैं वैसे हम बन जाते हैं। कहते हैं खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है। अगर आप लूजर के बीच में रहोगे तो आप भी लूजर माने जाओगे, आप विनर के बीच में रहोगे तो आप भी जीतने वाले माने जाओगे, आप नेगेटिव लोगों के बीच में रहोगे तो आप भी नेगेटिव माने जाओगे, नेगेटिव हो जाओगे। आप अगर प्रोफेशनल लोगों के बीच में रहोगे तो आप भी प्रोफेशनल बन जाओगे, अगर आप अनप्रोफेशनल लोगों के बीच में रहोगे तो आप भी अनप्रोफेशनल बन जाओगे, अगर आप पॉजिटिव लोगों के साथ रहोगे तो आप भी पॉजिटिव बन जाओगे। ये हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ मैं आपको बोल रहा हूँ, यकीन नहीं हो तो करके देख लेना। आपकी जो लैंग्वेज है, आपकी जो ड्रेसिंग सेंस है, आपका जो बिहेवियर है, वो आपके आसपास के माहौल का ही वो प्रोडक्ट है, वो बीज है, वो फल है। समझो चीज को आप। अब आप बोलोगे सर हम अपना माहौल कैसे बदल दें, मतलब अपना घर छोड़ दें हम? घर छोड़ने की जरूरत नहीं है। अरे आप फिजिकली माहौल नहीं बदल सकते हो, लेकिन डिजिटली तो अपना माहौल बदल सकते हो ना। जैसे अभी आप मेरे को देख रहे हो, ये डिजिटली आप अपना माहौल चेंज कर रहे हो। डिजिटली आज तो हर कोई इंसान मोबाइल पे लगा हुआ है, फिजिकली जाता कौन है आज? आप अपने डिजिटल माहौल को बदल दो, अच्छे लोगों को सुनना कर, सुनो करो।
आप विनर को सुन-, सुनना स्टार्ट करो, आप प्रोफेशनल को सुनना स्टार्ट करो, आप पॉजिटिव लोगों को सुनना स्टार्ट करो। इसको आप अवॉइड करो, अनप्रोफेशनल, नेगेटिव और लूजर लोगों को छोड़ दो, हटा दो, उनसे बात कम से कम करो ताकि वो आपके लाइफ में इंपैक्ट कम से कम क्रिएट करें। कहते हैं एक नेगेटिव थॉट को खत्म करने के लिए तकरीबन तकरीबन दस हजार पॉजिटिव थॉट्स चाहिए, तब जाके आपकी एक नेगेटिव बात जो मन में घुसी हुई है वो बाहर निकल पाती है, उसको हम खत्म कर पाते हैं। इसलिए हमेशा ध्यान रखना, एक नेगेटिव शब्द, एक गलत बात तुम्हारे दिमाग में गई तो आपकी जिंदगी का डायरेक्शन कुछ और हो सकता है। और कहते हैं, एक बात कहते हैं कि आपकी जिंदगी का एक कप्तान होना चाहिए, एक कैप्टन होना चाहिए। दस कैप्टन रहेंगे तो कभी नहीं हो सकता। आपने देखा होगा जब मैच होता है, जब क्रिकेट होता है, फुटबॉल होता है, हॉकी खेलते हैं, तो वहां पर एक जो होता है वो कप्तान होता है, एक कप्तान होता है, वो सबको गाइड कर रहा होता है, तू ये करेगा, तू वहां खड़ा रहेगा, तू यहाँ खड़ा रहेगा। अगर सब दस के दस कप्तान बन जाए, बोले तू ये कर, वो कर, वो कर, तो भैया नहीं होता। अगर एक रथ होता है ना, रथ, अगर रथ के दो घोड़े इस तरफ, दो घोड़े इस तरफ लग जाएंगे तो वो रथ ना तो आगे बढ़ पाएगा ना पीछे जा पाएगा और बीच में से टूट जाएगा। तो अपने रथ को एक सारथी के हाथ में रखो जो आपको गाइड करता हुआ एक डायरेक्शन में लेके जाए। हमेशा उस इंसान की बात सुनो जिस आप प्रोफेशन में जाना चाहते हो, उस प्रोफेशन में उसको एक्सपीरियंस हो। कभी भी ऐसे इंसान के पास मत जाना जिसको उस प्रोफेशन के बारे में एक्सपीरियंस हो ही ना और आप उससे पूछ रहे हो। फॉर एग्जांपल मान लो मैं हर चीज़ में एक्सपर्ट नहीं हूँ, अगर मैं एक्सपर्ट नहीं हूँ, अगर मान लो मुझे इंश्योरेंस करवाना है, मैं किसके पास जाऊंगा? जो भैया इंश्योरेंस में जिसको एक्सपीरियंस है, जो इंश्योरेंस के बारे में जानता है। अगर मैं अपने पड़ोसी के पास जाऊंगा, अपने भैया जो हमारे, अ, दादाजी लोग हैं, उनसे पूछूंगा कि इंश्योरेंस, ओ बोलेंगे इंश्योरेंस क्या करना, लूटते हैं सब, <laughs> कहाँ इंश्योरेंस कराना, तो कोई जरूरत नहीं पड़ती इन चीज़ों की। लेकिन जब मैं इंश्योरेंस वाले के पास जाऊंगा, मुझे बताएगा सर इसकी वैल्यू ये होती है, ऐसे करते हैं, ये सारी चीज़ें होती हैं। इसलिए आपसे कह रहा हूँ हमेशा उस इंसान की बात सुनना जिसकी तरह बनना चाहते हो। अपने सराउंडिंग को अगर आप फिजिकली चेंज नहीं कर सकते तो डिजिटली चेंज करो। डिजिटली चेंज करोगे तो आपके लाइफ में बहुत ज़्यादा इंपैक्ट क्रिएट होगा। अगर आप ये नहीं करोगे तो आप उनके ही बीच में रहोगे, दस शराबियों के बीच में रहोगे तो ग्यारह शराबी आप माने जाओगे, और अगर दस अच्छे इंसान के बीच में रहोगे तो ग्यारह इंसान अच्छे आप माने जाओगे। तो हमेशा इस चीज़ का ख्याल रखना। और आप भी लोगों को ऐसे ही जज करते हो, जब नेगेटिव लोगों के बीच में, नेगेटिव सराउंडिंग के बीच में अच्छे लोग रहते हैं तो वहां पर उनकी वैल्यू खत्म हो जाती है। अब बात बात में कह देता हूँ, वीडियो थोड़ा लंबी हो जाएगी, लेकिन इस वीडियो को डाउनलोड कर लेना अगर टाइम नहीं है तो। अगर आप एक हीरा लेते हो ओरिजिनल, जो प्योर हीरा है, जो प्योर हीरा होता है और जो नकली हीरा होता है, जो कांच का हीरा होता है और जो असली हीरा होता है, उन दोनों में समानताएं क्या होती हैं? समानताएं बिल्कुल नहीं होती। समानता ये होती है कि जो आपका कांच का हीरा है वो अगर धूप में रखोगे तो गर्म हो जाएगा, जो ओरिजिनल हीरा है अगर उसको धूप में रखोगे तो हमेशा ठंडा ही रहेगा, शीतल रहेगा। लेकिन अगर आपसे मैं कहूं कि आपके पड़ोस में कोई ज्वेलरी वाली आंटी रहती है जो अपने छोटे मोटे ज्वेलरी बेचती है, अगर आप उसकी दुकान में जाकर असली ज्वेलरी को एक नकली ज्वेलरी बेचने वाली दुकान में अगर आप रख के आओगे तो लोग उसको क्या समझेंगे? नकली ज्वेलरी समझेंगे, नकली हीरा समझेंगे। लेकिन अगर आप उसी हीरे को, उसी नकली हीरे को अगर आप एक टॉप लेवल का जो जौहरी है, जो भैया जिसका करोड़ों का बिजनेस है, उसकी दुकान में रख के रख के आओगे तो उस नकली को भी लोग असली मानेंगे, क्योंकि आपका फर्क कहां पे चेंज हो गया? माहौल का। आप कहां पर रहते हो, कैसे लोगों के बीच में रहते हो, उससे फर्क पड़ता है कि आपकी वैल्यू क्या बताई जाएगी। अगर आप नेगेटिव भी हो, अगर आप अनप्रोफेशनल भी हो, अगर आप प्रोफेशनल बीच में लोगों के बीच में रहोगे तो आप एक ना एक दिन प्रोफेशनल बन जाओगे, लोग आपको भी प्रोफेशनल ही मानेंगे, आपकी वैल्यू धीरे धीरे बढ़ेगी। लेकिन ये जरूरी है कि आप हमेशा ओरिजिनल रहें, नकली बनने का प्रयास न करें। तो ये एग्जाम्पल मैंने आपको दिया, कैसा लगा आप मुझे एक बार चैट बॉक्स में जरूर बताना। उसके बाद हम बात करते हैं छठा पॉइंट की वह है सेट योर प्रायोरिटीज, मतलब अपने प्राथमिकताओं को सेट करो कि मुझे क्या करना है, क्या नहीं करना है, मैं कहाँ जाऊंगा, क्या नहीं करूंगा, मैं कौन सा काम करूंगा, मैं कौन सा काम नहीं करूंगा, मैं भैया किसको टाइम दूंगा और किसको टाइम मैं नहीं दूंगा। ये बहुत ज़रूरी है। मैं, मैंने आपसे क्या कहा था, हर किसी के लिए हर वक्त अवेलेबल मत रहो, आप अपने आप को ये रखो। मैं अपनी बात करूँ तो मैं अपने काम की प्रायोरिटी को सेवेंटी परसेंट रखता हूँ। सत्तर प्रतिशत मेरे काम की जिम्मेदारी मेरे ऊपर है, तो मैं अपने काम के प्रति सत्तर प्रतिशत जिम्मेदार रहता हूँ। बाकी का भैया मैं ट्वेंटी परसेंट फैमिली के लिए प्रायोरिटी अपनी सेट करता हूँ और दस परसेंट अपने पर्सनल रिलेशनशिप या फिर पर्सनल बिहेवियर या फिर पर्सनल लाइफ के बारे में भी मैं थोड़ा सा अपना ध्यान रखता हूँ। तो आप अपने काम को ज़्यादा टाइम दो, ज़्यादा समय लगाओ वहाँ पर, जैसे मैं सत्तर प्रतिशत लगाता हूँ, और बाकी काम अपने फैमिली में, अपने आसपास दोस्तों का घूमना फिरना, उन जगहों पर आप टाइम लगा सकते हो। लेकिन कम से कम प्रायोरिटी रखो, मुझे कहाँ पर हाँ बोलना है, कहाँ पर ना बोलना है, किसके साथ जाना है, किसके साथ नहीं जाना है। जब आप इन सारे के सारे अपनी प्राथमिकताओं, जिसको बोलते हैं प्रायोरिटीज़, तो आप जब उसको सेट करते हो तो लोग आपके अल्ले पल्ले नहीं आते कि यार ये तो जवान का आदमी है, इसने बोल दिया नहीं आएगा तो मतलब नहीं आएगा। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं ना, जिस काम को नहीं बोलते तो नहीं करते हैं, फिर उस काम को करेंगे नहीं, मतलब उनकी वो प्राथमिकता है, उनकी वो एक ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसको प्रायोरिटीज़ बोलते हैं, वो उसको हमेशा सेट करके रखते हैं कि मैं ये काम करूंगा, ये काम नहीं करूंगा, मैं भैया आज से स्मोकिंग नहीं करूंगा, मतलब नहीं करूंगा, मैं करूंगा ही। कितना बड़ा नेता भैया को तीस मार खाना जाए, नहीं करूंगा तो नहीं करूंगा। लेकिन जिसकी प्रायोरिटी सेट नहीं बोलेगा अरे ला यार मार लेता हूँ कस। इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखो आप, आप कब कहाँ पर कैसे लोगों के बीच में रह रहे हो और कैसी जगह पर आप अपने आप को इंप्रूव कर रहे हो, ये पता चलेगा आपकी प्रायोरिटीज़ कौन कौन सी हैं, आप क्या काम करते हो, क्या काम नहीं करते हो। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। मैंने जब इसको सीखा तो मेरी ज़िंदगी में ट्रांसफॉर्मेशन आया और मैं अपने आप को, और मैं ये सारी चीज़ें आपको अपनी पर्सनल ज़िंदगी से निकाल के दे रहा हूँ, पर्सनल ज़िंदगी का एक्सपीरियंस आपको शेयर कर रहा हूँ कि मैंने क्या किया था, है ना। तो आप भी इन चीज़ों को फॉलो करो, आप भी बहुत अच्छा कर पाओगे। उसके बाद हमारा सातवां पॉइंट है do what you have said, do it. जो काम आपने बोल दिया उसको करके दिखा दो। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं, बोलते तो बहुत ज़्यादा हैं, करते कुछ भी नहीं है। बहुत सारा बोल देंगे, मतलब टॉप लेवल बोल देंगे ये कर दूंगा वो कर दूंगा, लेकिन लास्ट में मैंने क्या कहा था फर्स्ट में आपसे, वो करते कितना है भाई, zero. Talk less achieve more, बोलो कम करके ज़्यादा दिखाओ। अब जब बोल दिया तो फिर उसको करके दिखा दो। जिस दिन आपने जो बोला, जो काम आपने बोल दिया, जो अचीवमेंट आपने बोल दी, जिस दिन आपने वो लोगों को करके दिखा दी, आपकी वैल्यू अपने आप साफ बढ़ने लग जाएगी। अपने आप बोलेंगे यार ये तो जो बोलता करके दिखा देता है भाई, इससे पंगा नहीं लेना, ये मतलब जो बोलता है ये कर देता है उस काम को, ये ऐसा ऐसा लड़का नहीं है, ये जो बोल देगा ना करके दिखा देगा उसको, ये लड़की ऐसी नहीं है जो कह दिया इसने मतलब कह दिया, वो करके दिखाएगी अभी, भले इसको अपनी जान तक देनी पड़े उसके लिए, है ना। लोग ऐसे बोलते हैं ना अपने आसपास, भाई भाई रात को दो बजे बुला लेना अपने भाई को, रात को दो बजे पहुंच जाएगा तेरा भाई, और जिस दिन आपको रात को दो बजे उसकी जरूरत पड़ जाएगी, अगर वो आ गया तो क्या उसकी वैल्यू और उसकी Respect आपके नज़रों में बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी, मुझे नीचे एक बार कमेंट बॉक्स में जरूर बताना आप।
आपकी नज़र में उसकी वैल्यू अपने आप बढ़ जाएगी कि मैंने इसको रात को दो बजे बुलाया है, भरोसे का आदमी है, बुलाऊंगा दोबारा आ जाएगा। तो जो कहा है उसको करने की ताकत रखो, करके दिखाओ। अगर आपने बोला है, कोई वादे किए हैं, तो उन वादों को पूरा करके दिखाओ। आपके प्रति लोगों को ट्रस्ट, विश्वास अपने आप नेक्स्ट लेवल और आपकी वैल्यू, आपकी जो छवि है अपने आप लोगों के बीच में बहुत ज़बरदस्त बन जाएगी, बहुत ज़बरदस्त। लेकिन जो इंसान इनको बोलता बहुत ज़्यादा है, करता कुछ नहीं है, उसको पर लोग भरोसा नहीं करते। पहले मैं बहुत बोलता था ये ये कर दूंगा वो कर दूंगा, लेकिन कर कुछ नहीं पाता था। जब से मैंने बोलना कम और जब बोला उसको अचीव करके दिखा दिया तो अपने आप वैल्यू बढ़नी स्टार्ट हो गई। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की। नेक्स्ट पॉइंट है pay attention to your outfit. Outfit का मतलब होता है अपने हुलिये पर, अपने छवि पर, अपने कपड़ों पर, है ना, अपने कपड़ों पर, अपने जूतों पर, अपने भैया ड्रेसिंग सेंस पर, अपने हेयर कट पर ध्यान दो। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं भैया हेयर कट बिल्कुल, मैं कहते हैं ना, बिल्कुल झल्ले बन के घूम रहे हैं और मतलब इधर से बाल निकल रहे हैं, उधर से बाल निकल रहे हैं, मतलब दाढ़ी इतनी बड़ी हुई है, काट ही नहीं रहे, यहाँ बिल्कुल बनी हुई है। आजकल तो लोगों में फैशन चल गया है, लोग उनके ऊपर ज़्यादा खास ध्यान नहीं देते। अब आप बोलोगे भाई तो जो दाढ़ी रखते हैं पागल होते नहीं, नहीं, जो इंसान दाढ़ी रखता है, जो प्रोफेशनल होता है, वो उसको मेंटेन भी रखता है, उसके साफ सफाई भी रखता है, बालों को अच्छे तरह से मेंटेन रखता है, धुले हुए होते हैं उसके बाल, बढ़िया साफ सफाई रहती है, उसकी ड्रेसिंग सेंस अच्छा होता है, उसका हेयर कट भी उसका अच्छा होता है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं ना जो मतलब ही नहीं होता, यहाँ से बाल निकल रहे हैं, नाक से बाल निकल रहे हैं, कान से बाल निकल रहे हैं, इधर से बाल निकल रहे हैं, मतलब थोड़ा सा अपने हुलिये पर ध्यान तो दो आप। अगर आप अपने पर ध्यान नहीं दोगे, एज अ प्रोफेशनल अगर आप बनना चाहते हो, अगर आप प्रोफेशनल नहीं बनना चाहते हो भैया फिर तो आप जा सकते हो, उसमें कोई ऐसा कुछ नहीं है कि आप उसको कर सकते हो, है ना। अब जो हमारे ऋषि मुनि होते हैं, जो बाबा होते हैं, तो उनका तो धर्मक्रम ही यही है, वो अपने आध्यात्मिक जीवन में लीन रहते हैं, उनको इससे कोई मतलब नहीं रहता मैं कैसा दिख रहा हूँ, वो उनका धार्मिक है, वो उसको अपने हिसाब से करते हैं, उनको वो उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन अगर आप एक प्रोफेशनल बनना चाहते हो, आप चाहते भी हो कि लोग आपकी वैल्यू करें, आप चाहते भी हो कि आप अच्छा बिजनेस करें, आप अच्छी जॉब करें, तो भैया जॉब के अंदर तो आपका ये हुलिया नहीं चलने वाला, बिजनेस के अंदर आपका ये हुलिया नहीं चलने वाला, लोग आपको बहुत मतलब बहुत धोएंगे, समझो इस चीज़ को आप, है ना। तो अपने हेयर कट के ऊपर ध्यान दो, अपने ड्रेसिंग सेंस, कपड़ों को पहनावे के ऊपर ध्यान दो, उसी के साथ साथ अपने शूज़, अपने जूतों पर ध्यान दो। कहते हैं इंसान की औकात उसके जूतों से जज की जाती है। महंगे जूते नहीं है, मेरे पास महंगे जूते खरीदने के लिए पैसे नहीं हुआ करते थे, भले ही मैं तीन सौ चार सौ रुपये के जूते पहनता था, लेकिन तब भी उनको मैं लगातार तीन महीने में चार महीने में चेंज करता रहता था, ताकि लोगों की नज़र में जो मेरी वैल्यू, जो छवि मेरी बनी हुई है कि यार ये हमेशा मतलब ये बिल्कुल अच्छे प्रोफेशनल कपड़ों में रहता है, तो वो वैल्यू हमेशा मेरी बनी रहनी चाहिए। भले ही मैं पाँच हज़ार कमाता था, लेकिन अपने आप को एज अ मतलब एक प्रोफेशनल के रूप में हमेशा दर्शाया करता था। इसलिए आपको बता रहा हूँ, हो सकता है मेरी कुछ बातें आपको कड़वी लग रही होंगी, लेकिन कड़वी कोई चीज़ लग रही है ना तो उससे ही कहीं ना कहीं इंपैक्ट आता है ना। मतलब मुझे माफ़ करना अगर मैं कुछ गलत बोल रहा हूँ आपसे, लेकिन जो मैं देखो जो मुझे लगता है वो मैं बोलूँगा जरूर उस चीज़ को, है ना। भले ही उस चीज़ से आपको एक पल के लिए बुरा लगेगा, लेकिन नेक्स्ट पल आपको अच्छा भी लगेगा कि यार ये बातें मेरे लिए ही सही है। मैं आपके लिए बोल रहा हूँ, अपने लिए थोड़ी बोल रहा हूँ, मैं तो कर रहा हूँ ऑलरेडी इसको। मैं चाहता हूँ आपकी वैल्यू भी बढ़े, आप अपनी वैल्यू को नेक्स्ट लेवल पर लेके जाओ। उसी के साथ साथ अपने क्लोथ कपड़ों पर ध्यान दो। अच्छे महंगे कपड़े खरीदने के लिए पैसा नहीं है, लेकिन सस्ते खरीदो, लेकिन ये है कि उनको लगातार धोते रहो, प्रेस करो, प्रेस वाले कपड़े पहनो। देखो अच्छे कपड़े पहनना कोई रईस दिखाने वाली चीज़ नहीं है, अच्छे कपड़े पहनना एक गुड मैनर्स है, अच्छे कपड़े पहनना एक संस्कार है कि आप अच्छे कपड़े पहन रहे हो, साफ धुले हुए कपड़े पहन रहे हो। लोगों ने तो मुझे दिए हुए कपड़े मेरे मैं उनसे लेता था, उसको अपने हिसाब से सेट कराया करता था, फिर प्रेस करा के रखता था उनको, ताकि मैं उनको पहनूँ, ताकि अच्छा लगूँ, है ना। लोगों की नज़रों में मतलब थोड़ा बहुत अपनी जो इमेज है उसको बढ़ाऊँ मैं।
भले मैं मांगे हुए कपड़े पहनता था, लेकिन दिए हुए कपड़े पहनता था, लेकिन तब भी मैं उसको हमेशा अपने हिसाब से वेल मेंटेन रखता था। अच्छे कपड़े साफ धुले हुए रखो, गंदे कॉलर और ये गंदे कपड़े मत पहना करो यार, थोड़ा सा और लगता है, जूते हमेशा साफ रखो, है ना। तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान दोगे आप तो ड्रेसिंग सेंस के ऊपर ध्यान दो, मतलब अपने पहनावे के ऊपर ध्यान दो। पैसे नहीं है कोई बात नहीं, आज नहीं तो कल आ जाएंगे, लेकिन अपने हिसाब से जितने आपके पास कपड़े हैं अभी, जो भी आपके पास चीज़ें हैं उनको हमेशा साफ सुथरा रखो। मेरा कहने का मतलब बस ये है। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है, नेक्स्ट टॉपिक ये है keep complete information about your work. अपने काम के प्रति हमेशा अपनी जो नॉलेज है उसको हमेशा इंक्रीज करते रहो, इंक्रीज करते रहो, इंक्रीज करते रहो। अगर मैं एज अ बिजनेस कंसल्टेंट हूँ तो मैं अपने सेल्स की, मैं अपनी मार्केटिंग की, मैं अपनी videos की, है ना, मैं अपने भैया कंटेंट की, मैं अपनी इनके ऊपर नॉलेज में लगातार बढ़ाते रहूँगा। तो आपका जो फील्ड है, अगर आप स्कूल में हो, आप जॉब में हो, आप कोई काम कर रहे हो, आप कोई बिजनेस कर रहे हो, तो उसके प्रति अपने लगातार इन्फॉर्मेशन को बढ़ाते रहो, लगातार इन्फॉर्मेशन को ग्रैब करते रहो, ताकि जब आप लोगों के सामने बोलो तो लोग आपको एक अथॉरिटी माने, लोग आपको भरोसे की नज़र से देखें, आपको बोले कि ये इंसान झूठ नहीं बोलता, इसके बाद हर वक्त हर समय सही डाटा रहता है, सही नॉलेज रहती है, ये इंसान बिल्कुल सही है, ये मतलब he is a nice guy, है ना, मतलब ये बहुत अच्छा इंसान है, क्योंकि इसके बाद नॉलेज है। एक बात याद रखना, जिसके जिसके पास ज्ञान होता है लोग उसको हर जगह पूजते हैं, हर जगह मानते हैं। देखो, आप हर कोई इंसान हर कोई नहीं जानता। अगर आप मुझसे बोलोगे भैया आप मुझे टीचिंग करा दो, मुझे पढ़ा दो, लिखा दो, भैया ट्वेल्थ के मुझे एग्जाम आ रहे हैं, ये कर दो वो कर दो, तो मैं शायद उसमें नहीं कर पाऊंगा, मैं उसमें गुड नहीं हूँ, क्योंकि मैंने मैंने खुद इतनी खास पढ़ाई नहीं की है, मैंने खुद हाई स्कूल किया हुआ है। अब आप मुझसे बोलोगे भाई ये कर दो, तो मैं वो इसको नहीं कर पाऊंगा ना, बच्चों को नहीं पढ़ा पाऊंगा उतना। लेकिन अगर आप मुझसे बोलोगे कि राजेंद्र जी मुझे ट्रेनिंग चाहिए सेल्स के ऊपर, मुझे मार्केटिंग के ऊपर ट्रेनिंग चाहिए, आपने की है, आपने भैया दो करोड़ का बिजनेस किया है, तो कैसे किया आपने, आप मुझे बताओ, तो उसमें मैं आपको बता सकता हूँ, उसमें मैं एक्सपर्ट हूँ। हर इंसान हर काम में एक्सपर्ट नहीं होता भैया। जो मछली होती है पानी में तैरती है, बंदर भैया पेड़ में चढ़ता है, है ना। तो अगर आप ये सोचो कि भैया मैं बंदर को पानी में तैरा हूँ, मछली को पेड़ में उड़ा दूँ, तो ये तो नहीं हो सकता, मतलब ये थोड़ा सा ऑड है। तो जिस प्रोफेशन में आप हो, जिस भी काम में आप जाना चाहते हो, उसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन रखो भैया। अगर आप सरकारी नौकरी करना चाहते हो तो उसके बारे में ज़्यादा पढ़ाई लिखाई करके रखो। अगर आप एक बिजनेस करना चाहते हो तो उसके बारे में अपने नॉलेज को इंक्रीज करो और अपने पर्सनालिटी को ग्रूम करो, अपने पर्सनालिटी को आगे बढ़ाओ। देखो, जब तक आप ओवरऑल पर्सनालिटी के ऊपर, कम्युनिकेशन के ऊपर, ड्रेसिंग सेंस के ऊपर, इन सारे पॉइंट्स के ऊपर, आपकी प्रायोरिटीज़ क्या हैं, इन सब के ऊपर अगर आप काम नहीं करोगे तो ज़्यादा लंबा आप अपने वैल्यू को नहीं बढ़ा पाओगे। इन अगर आप पॉइंट्स को फॉलो करोगे तो आप अपनी लाइफ में दस गुना नहीं, सौ गुना नहीं, हज़ार गुना आप इंपैक्ट क्रिएट कर सकते हो, क्योंकि मैंने इन्हीं चीज़ों को फॉलो करके अपने लाइफ में इंपैक्ट क्रिएट किया है। तो नॉलेज को बढ़ाने के लिए आपको मैं रिकमेंड करूंगा, अगर आप स्टूडेंट हैं तो आप हमारा पर्सनालिटी डेवलपमेंट का पूरा का पूरा वैल्यू पैक का प्रोग्राम ले सकते हैं। इसमें आपको सारे के सारी चीज़ें, time management, personality development, communication, public speaking, इन सब के ऊपर आपको ट्रेनिंग दी जाएगी। आप स्पेशल कोर्सेज बने हुए बहुत ही कम प्राइस के अंदर एक एक आम इंसान भी इन कोर्सेज को लेके आप विवेक बिंद्रा जी के साथ इन सारी चीज़ों को सीख सकता है। टॉप सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट्स हैं जो आपको सिखाने वाले हैं। उसी के साथ साथ अगर आप एक वर्किंग प्रोफेशनल, अगर आप सेल्स में आना चाहते हैं, मार्केटिंग करना चाहते हैं, तो आप digital marketing, howto sell, how to start startup, इन सब के प्रोग्राम आप ले सकते हैं। Seven eight three zero six seven two double six seven पर आप कॉल करके हमारी टीम से पता लगा सकते हैं। कैसे आपको वीडियो लगी लोगों को शेयर कर देना जिसको इसकी जरूरत है, जो अपनी लाइफ में अपनी वैल्यू को बढ़ाना चाहते हैं। लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को। और नेक्स्ट टॉपिक आप कौन सा चाहते हैं मुझे एक बार नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। मिलते हैं आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आपका बहुत बहुत धन्यवाद।